जैसा कि थंबनेल देखकर आप लोग जान ही गए होंगे कि आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि ज़मीन की रजिस्ट्री कैसे कराई जाती है। इस वीडियो को बनाने के पीछे मेरा बस एक ही उद्देश्य है कि जब आप लोग अपनी मेहनत की कमाई से कोई प्लाट या खेत खरीदने जाएं तो आपके साथ किसी भी प्रकार का कोई धोखा ना हो। और मेरा आपसे वादा है कि अगर आप यह वीडियो देखने के बाद कोई प्लॉट या ज़मीन खरीदने जाते हैं तो ज़मीन की रजिस्ट्री से संबंधित किसी भी प्रकार के fraud होने के चांसेज आपके साथ बहुत कम हो जाएंगे। मैंने आपकी सुविधा के लिए इस वीडियो को छः भागों में बांट रखा है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे इस वीडियो में कि रजिस्ट्री कहाँ पर होती है तथा उसमें क्या-क्या Documents लगते हैं। उसके बाद हम लोग stampduty और रजिस्ट्रेशन की फी, रजिस्ट्रेशन fees की कैलकुलेशन करना भी सीखेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि ज़मीन खरीदते समय stamp paper में क्या-क्या लिखा जाता है और सबसे इम्पॉर्टेंट हम लोग यह जानेंगे कि ज़मीन खरीदते समय payment कैसे करें ताकि हमारे साथ किसी भी प्रकार का कोई fraud ना हो। और उसके बाद हम लोग पूरी प्रक्रिया स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। नमस्कार दोस्तों, आपका अपने YouTube channel LEARNWITHLEKHPAL पर स्वागत है। आशा करते हैं कि आप लोग हैप्पी एंड हेल्दी होंगे। मेरा नाम विकास मौर्य है और मैं रेवेन्यू डिपार्टमेंट में एज अ lekhpal पोस्टेड हूं। तो आइए ज़्यादा बात न करते हुए सीखते हैं कि रजिस्ट्री कैसे होती है। रजिस्ट्री कराने के लिए आपको अपनी तहसील के सब रजिस्ट्रार ऑफिस में जाना होगा। सब रजिस्ट्रार ऑफिस को हिंदी में उपनिबंधक कार्यालय भी कहा जाता है। यूपी में एक ज़िले में जितनी तहसीलें होती हैं उतने ही सब रजिस्ट्रार ऑफिस भी होते हैं। ये सब रजिस्ट्रार ऑफिस सामान्यतः तहसील के आसपास ही बने होते हैं। जब आप रजिस्ट्री कराने के लिए अपने रजिस्ट्रार ऑफिस में पहुंचेंगे तो देखेंगे कि registry office के सामने ही तमाम दस्तावेज लेखक और स्टाम्प वेंडर्स एक टिन शेड में कुर्सी लगाकर या फिर एक किसी लकड़ी के तख्ते पर बैठे हुए मिलेंगे। इन्हीं के पास से आपको रजिस्ट्री में लगने वाले सारे Documents तैयार कराने होंगे। जब आप इन दस्तावेज लेखकों के पास जाएंगे और बताएंगे कि आपको ज़मीन की रजिस्ट्री करानी है तो ये सबसे पहले आपसे जिस प्लाट की रजिस्ट्री आपको करानी है उसकी खतौनी मांगेंगे। उसके बाद ये आपको आपकी ज़मीन के आधार पर उस पर कितने रुपए का स्टाम्प लगेगा और कितनी रजिस्ट्रेशन fees लगेगी सब बता देंगे। ये दस्तावेज लेख-, लेखक लोग आपके सारे Documents तैयार करने के एवज में अपनी कुछ fees लेते हैं। आप बार्गेनिंग करके इनकी fees में कुछ कमी करा सकते हैं। सारे Documents तैयार कराने के बाद यही दस्तावेज लेखक लोग आपके साथ registry office में जाकर सारी फॉर्मेलिटीज़ को पूरा करने में आपकी मदद करते हैं। इतना सब जानने के बाद अब हम लोग देखेंगे कि रजिस्ट्री या बैनामा कराने में क्या-क्या Documents लगते हैं। तो रजिस्ट्री या बैनामा कराने में क्रेता और विक्रेता की एक-एक फ़ोटो लगेगी, उनका आधार कार्ड लगेगा। अगर आधार कार्ड नहीं है तो कोई अन्य पहचान प्रमाण पत्र भी लगा सकते हैं। उसके बाद जो ज़मीन खरीदी या बेची जा रही है उसकी खतौनी भी लगती है और दो गवाह लगते हैं और जो उन गवाहों के भी आधार कार्ड तथा फ़ोटो लगती हैं और एक नजरी नक्शा लगता है। जिन्हें नहीं पता है नजरी नक्शा क्या है उनके लिए मैं बता दूं कि एक सादे पेपर में आपके खेत की चारों तरफ की बाउंड्री ड्रा करके उसके चारों तरफ क्या-क्या है, किन-किन व्यक्तियों के खेत हैं, या कोई सड़क है या तालाब है या क्या है, जो भी स्थित होगा आपकी बाउंड्री पे वह प्रॉपरली उसमें लिखा जाएगा। उस Documents को ही नजरी नक्शा कहते हैं। इतना सब जानने के बाद अब हम जानेंगे कि यूपी में Stamp duty और रजिस्ट्रेशन fees का रेट क्या है। तो यूपी में रजिस्ट्रेशन fees आपके द्वारा खरीदे जा रहे Plot के सर्किल रेट का या मार्केट रेट का जो भी ज़्यादा होगा उसका एक परसेंट लगेगा। अब यहीं पर आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा, मैंने अभी-अभी आपको बताया कि रजिस्ट्रेशन fees सर्किल रेट या मार्केट रेट जो भी ज़्यादा होगा उसका एक परसेंट लगेगा, यह नियम है। लेकिन प्रैक्टिकल में मार्केट रेट चाहे जितना हो सभी लोग सर्किल रेट से ही Stamp duty और रजिस्ट्रेशन fees का payment करते हैं, क्योंकि जनरली हर जगह मार्केट रेट सर्किल रेट से ज़्यादा होता है। अगर हम मार्केट रेट से Stamp duty और रजिस्ट्रेशन fees का payment करेंगे तो हमारा खर्चा ज़्यादा आएगा। अब आइए देखते हैं कि यूपी में स्टाम्प रेट क्या है। तो अगर कोई पुरुष किसी ग्रामीण इलाके में ज़मीन खरीद रहा है तो ज़मीन की जो टोटल वैल्यू बनेगी सर्किल रेट के हिसाब से उसका पाँच percent as a stamp duty उसे देना होगा। और अगर वही अर्धनगरीय क्षेत्र में खरीद रहा है तो प्रॉपर्टी की टोटल वैल्यू जो बनेगी सर्किल रेट के हिसाब से उसका छः परसेंट देना होगा। और किसी शहरी क्षेत्र में, नगरीय क्षेत्र में खरीद रहा है तो सात परसेंट। और महिलाओं के लिए ही रेट ग्रामीण में खरीद रही हैं तो चार परसेंट, अर्धनगरीय में खरीद रही हैं तो पाँच परसेंट और किसी शहर में खरीद रही हैं तो छः परसेंट होगा। लेकिन अब <clears throat> इसमें एक पेंच है, अगर खरीदी जा रही ज़मीन की कीमत दस लाख से ज़्यादा है तो महिलाओं को कोई छूट नहीं मिलती है। आप इसे एक एग्जाम्पल समझिए। मान लीजिए कोई महिला Plot खरीद रही है जिसकी टोटल वैल्यू सर्किल रेट के हिसाब से बीस लाख रुपए है, तो उस महिला को कोई छूट नहीं मिलेगा। जो रेट पुरुष देगा वही रेट महिला देगी, ठीक है। और अब सर्किल रेट के बारे में मैं आपको क्या बताऊं, इसमें लिखा हुआ है इस स्लाइड में, आप आराम से पढ़ लीजिएगा, डिटेल में लिखा हुआ है, ठीक है। अभी लास्ट स्लाइड्स में हमने देखा कि यूपी में रजिस्ट्रेशन fees और Stamp duty किस रेट से लगते हैं। आइए अब हम इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए कि आप किसी ग्रामीण क्षेत्र में कोई खेत या Plot ले रहे हैं जिसका सर्किल रेट के हिसाब से वैल्यू बीस लाख रुपए है और वह Plot कोई पुरुष ले रहा है। क्योंकि सर्किल रेट बीस लाख रुपए है तो इसलिए महिला या पुरुष कोई भी ले, सर्किल रेट में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अगर यहीं पर प्रॉपर्टी की वैल्यू दस लाख या इससे कम होती तो महिला का अलग रेट लगता और पुरुष का अलग रेट लगता। तो आइए हम इसकी कैलकुलेशन करना सीखते हैं। मान लीजिए कि आप किसी ग्रामीण क्षेत्र में कोई खेत या Plot ले रहे हैं जिसका सर्किल रेट बीस लाख रुपए है, तो रजिस्ट्रेशन fees की गणना करने के लिए आप बीस लाख का एक परसेंट निकालेंगे जो कि बीस हज़ार आएगा, क्योंकि एक परसेंट ही रजिस्ट्रेशन fees लगती है। और स्टाम्प शुल्क बीस लाख का पाँच परसेंट निकालेंगे, पाँच परसेंट इसलिए क्योंकि कोई पुरुष ले रहा है और ग्रामीण क्षेत्र में ले रहा है। वैसे बीस लाख प्रॉपर्टी वैल्यू है तो महिला पुरुष कोई लेती, रेट एक ही लगता पाँच परसेंट। या ग्रामीण क्षेत्र में लेंगे पाँच परसेंट, अर्धनगरीय में लेंगे छः परसेंट और शहरी क्षेत्र में लेंगे तो सात परसेंट। तो यहाँ पर ग्रामीण क्षेत्र में लिया जा रहा है तो बीस लाख का पाँच परसेंट आया एक लाख। टोटल कॉस्ट आ गई एक ज़मीन खरीदने की एक लाख बीस हज़ार रुपये। अगर आप 20 लाख का कोई प्रॉपर्टी ले रहे हैं तो आपको 20 लाख रुपए पेमेंट करना होगा जिससे खरीदेंगे वह, और बीस हज़ार रुपये रजिस्ट्रेशन फ़ीस और एक लाख रुपए स्टाम्प शुल्क, अर्थात 20 लाख हुआ और एक लाख बीस हज़ार ये। इसके बाद दस बीस हज़ार रुपये आपके और खर्चा होंगे जो कि आपको दस्तावेज लेखक को देने होंगे, वकील को देने होंगे। टोटल खर्चा आपका निकल आएगा इतने में। अब आपको मैं यहीं पर कुछ पते की बात बताता हूँ। अक्सर stamp paper बनवाते समय यह देखा गया है कि दस्तावेज लेखक या वकील जो भी रजिस्ट्री के पेपर तैयार कर रहा है वह स्टाम्प शुल्क और रजिस्ट्री शुल्क के साथ साथ अपनी फीस भी इसी में जोड़कर बता देते हैं। वकील या दस्तावेज लेखकों के द्वारा ऐसा कर देने पर आप यह नहीं जान पाते हैं कि इन्हों पे, इन्होंने पेपर तैयार करने के बदले में आपसे कितनी फ़ीस ले ली है। तो आप उस दस्तावेज लेखक या वकील से कहिए कि भैया हमें अपनी फ़ीस अलग बताइए, स्टाम्प फ़ीस अलग, रजिस्ट्रेशन की फ़ीस अलग और अपनी फ़ीस अलग बताइए। जब आप वो आपको अपनी फ़ीस अलग बताएंगे तो आप उसमें बार्गेनिंग करके उनकी फ़ीस को कुछ कम करा सकते हैं। अदरवाइज ये दस्तावेज लेखक एक ही में जोड़ के आपको काफ़ी ठग सकते हैं। ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा। इतना सब जानने के बाद अब हम देखेंगे कि सेल डीड अर्थात stamp paper में क्या-क्या लिखा जाता है। तो सेल डीड में सबसे पहले लिखा जाती है ज़मीन की श्रेणी, अर्थात जो ज़मीन आप खरीद रहे हो किस प्रकार की है, एग्रीकल्चरल लैंड है, रेजिडेंशियल लैंड है या फिर कॉमर्शियल लैंड है। उसके बाद जो ज़मीन आप खरीद रहे हैं उसका रकबा क्या है, मतलब एरिया क्या है, कितनी बड़ी ज़मीन है, वो लिखा जाएगा। उसके बाद हर एक ज़मीन की गाटा संख्या, खसरा संख्या होती है, वह चीज़ लिखी जाएगी। और भूमि की अवस्थित लिखी जाएगी। भूमि की अवस्थित का मतलब यह है जो आप प्लाट खरीद रहे हैं उसके चारों तरफ कौन सी इम्पोर्टेंस बिल्डिंग्स हैं या फिर क्या लैंडमार्क्स हैं या फिर उनके स, उस ज़मीन किनारे कौन सी सड़क है, नेशनल हाईवे है या लिंक रोड है या फिर <clears throat> एक्सप्रेस वे है, ये सब लिखा जाएगा। और आपकी ज़मीन की चौहद्दी, मतलब आपकी ज़मीन की चारों तरफ की बाउंड्री पर क्या-क्या चीज़ें हैं ये लिखी जाएंगी। और उस ज़मीन का पता भी लिखा जाएगा। क्रेता और विक्रेता का नाम और पता लिखा जाएगा। जो दो गवाह लगते हैं उनका नाम और पता लिखा जाएगा। और आप वह ज़मीन कितने कीमत दे के खरीद रहे हैं वह भी लिखा जाएगा, जिसे प्रतिफल कहा जाता है। ज़मीन खरीदने के बाद आप उसका payment R T H R T G S के थ्रू कर सकते हैं या चेक देकर कर सकते हैं या फिर चाहें तो नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं, यू पी I के थ्रू भी कर सकते हैं, आप कैश भी दे सकते हैं। लेकिन गवर्नमेंट की गाइडलाइन के हिसाब से आप मैक्सिमम सिर्फ बीस हज़ार तक का ही कैश दे सकते हैं, उससे ज़्यादा आप एक रुपये कैश के रूप में नहीं दे सकते हैं।
सब कुछ जानने के बाद अब हम ज़मीन खरीदने बेचने की पूरी प्रोसेस को एक समराइज तरीके से देखते हैं। तो सबसे पहले आप अपनी खतौनी लेकर के किसी दस्तावेज लेखक या वकील के पास जाएंगे जो आपका stamp paper तैयार कराएगा। उसके बाद वही दस्तावेज लेखक आपके भूमि का रजिस्ट्रेशन UPIGRS की साइट पर ऑनलाइन करा देगा। वहाँ उसके बाद वह आपको लेकर registry office जाएगा, जहाँ पर आपका और आपके गवाहों का ऑनलाइन वेरिफिकेशन होगा। ऑनलाइन वेरिफिकेशन में आपकी और गवाहों की फ़ोटो ली जाती है वेब कैम के थ्रू, अंगूठों के निशान लिए जाते हैं। उसके बाद सब रजिस्ट्रार के द्वारा गवाहों से पूछताछ की जाती है। तो रजिस्ट्री कराने के लिए आपको दो ऐसे गवाहों की ज़रूरत पड़ेगी जो दोनों लोगों अर्थात ज़मीन बेचने वाले और ख़रीदने वाले दोनों लोगों को जानते हो। सब रजिस्ट्रार ऑफिस में गवाहों से पूछताछ की जाती है कि वे क्रेता तथा विक्रेता को कितने समय से जानते हैं। गवाहों से पूछताछ के साथ साथ ही विक्रेता से भी पूछा जाता है कि वे किसी की जोर या ज़बरदस्ती से तो ज़मीन को नहीं बेच रहे हैं, इन्हें पूरे पैसे मिले हैं कि नहीं मिले हैं, यह सब पूछा जाता है। तथा ज़मीन खरीदने वाले से भी पूछा जाता है कि आप जिस ज़मीन की रजिस्ट्री करा रहे हैं उसका कब्जा आपको मिल गया है कि नहीं। इतनी सारी पूछताछ के बाद अगर सब रजिस्ट्रार को विश्वास हो जाता है कि सब कुछ सही है तो वह ज़मीन की रजिस्ट्री क्रेता के पक्ष में कर देता है। आज के लिए बस इतना ही। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe करना मत भूलिएगा। और कोई कमी रह गई हो तो आपके सुझाव आमंत्रित हैं, ज़रूर बताइएगा, उसमें सुधार किया जाएगा। Thank you.